एक बात जो हम यहाद पर यह जो पूरा मुद्दा चल रहा है नेशनल लिजम और एंटी नेशनलिजम का तो इस मामले में मुझे लाइख तक सेडिशन पर बात करना बहुत जरूर है कि जब से बिटिश इंडिया में जब इस सेडिशन का कॉलोनी लॉजब लाया गया था तो हम याद करना बहुत जरूरी कि किन-किन लोगों को सेडिशन के चार्ज पर अंदर किया गया था जिसमें बगत सिंग है और हम अगर हम इंडिपेंडेंट इडिया में बात करते हैं तो कि इस तरह से बिना एक सेन और सोनी सोरी पर यह सेडिशन का चार्ज लगाया गया और एक हेल्दी डेमोक्रेसी में सेडिशन का चार्ज कभी एक नहीं होना चाहिए अडिली और हम सब जानते हैं कि सेडिशन का चार्ज है वो लीगली कभी स्टेंड नहीं करेगा लेकिन इस तरह की जो टारगेटिंग के खिलाफ जेन्यू संग जेन्यू के जो छात्रे वो अमे अबर करता हूँ आज का फ़हां वो डरते हैं किस चीज से डरते हैं वो तमाम धन दौलत कोला बारूत पुलिस फोज के बावजूत वो डरते हैं कि एक दिन निहत्थे और गरीब लोग उनसे डरना बंद कर देंगे वाजरी नाच की हमारी दास्तान पहली बार 2007 में पेश की गई और इसकी तरतीब मेरे उस्ताद ने दी जब बिनायक सेन को गिरफतार किया गया उस वक्त आज इस दास्तान को पेश करने के लिए हिमानशों खासतोर परवर्धा से आये हैं जब पीछे जो भी भूई चीज़ें हम लोगोंने ये पहली बार ये दास्तान को कर रहे हैं और दो तीन दिन में हम लोगोंने तयार की है कुछ कम्या रह गई हो तो हमें माफ कर दीजिएगा और हमारी प्रोड्यूसर यहाँ पर हमारे साथ मौजूद है अनूशा रिजवी तो आज की पेशकश जेन यू के उन सभी साथियों के नाम जो की नाइन साथी का शिकार गूए हैं अब जैसे जैसे दोजार साथ जैसा मैंने आपको पताया पहली बार था जब कि ये दास्तान पेश की गई लेकिन जैसे जैसे दोर बदला इस दास्तान में तर्मीमे हुई है पर इस देश ने हमें मौका नहीं दिया है कि इस दास्तान को पीशे छोड़के हम आगे चल पड दास्ताने सेडिशन कहा तो तै था चरागा हर एक घर के लिए कहा चराग मैसर नहीं शहर के लिए यहां दरखतों के साए में धूप लगती है चलो यहां से चले और उम्र भर के लिए खुदा नहीं नसही आदमी का खाफ सही कोई हसी नजारा तो हो नजर के लिए वो मुतमईन है के पत्थर पिघल नहीं सकता मैं बेकरार हूँ आवाज में असर के लिए तेरा निजाम है सिल्दे जबान शायर की यह एहतियात जरूरी है इस सफर के लिए कहां तो तै था चरागा हर एक घर के लिए कहां चराग मैंसर नहीं शहर के लिए तुबल गुना कशाने आरिजे शाहिदे बयान इस तरह फरमाते हैं के तिलिस्म कोहिस्तान का बादशा है अफरास स्याब के जिसकी अमलदारी में साथ हजार मुलक जादूगर और जादूगर्नियों के आबाद है के बादशा उन मुलकों के सब अफरास स्याब के मुतीर और मिनकाद है पर सहर किया अफरास स्याब ने ऐसा के वो साथ हजार मुलकों के बाशिंदे अपनी अपनी मुलकित भूल कर खुद को सिर्फ कोहिस्तान का बासी समझते है सुबाश शाम उसके जंडे को सलामी देते है उसके तराने गाते है और उसकी तारीफो सना में मसरूफ रहते है तिलिस्म कोहिस्तान के तीन हिस्से और मकाम है पहला हिस्सा इस्तिलिस्म का है परदे जुल्माग यानि अंधेरे का परदा पर सहर किया ऐसा कि ना अंधेरा है ना परदा खुले आम चोर दाकू लुटेरे मुझरिम सब के सब उच्चवर के लोग तरक्ती और जहमूरियक का विर्द करते रहते हैं वैसे तो अलग-अलग सियासी पार्टियों की पुष्ट पना ही करते हैं लेकिन अंदर-अंदर से सारा माल मिल बाट के खाते हैं दूसरा हिस्सा इस तिलिस्म का है तिलिस्म बातिन यानि नजरों से छुपा हुआ तिलिस्म के जहां मतवस्सत तबके के लोग रहते हैं तिलिस्म अमरीका के सहर में मसहूर रहते हैं एक घर से दूसरा एक डिग्री से दूसरी और एक तक्ट से दूसरा जमा करने की फिराक में चोला और चैनल बदलते रहते हैं कुछ इन में से ऐसे हैं जो की सहाफत की परस्थिश करते हैं कुछ ऐसे हैं जो अदालत की महिमा का गुरगान करते हैं थंडे थंडे कमरों में सोते हैं और इजहारे राय के सहर से मुतमईन रहते हैं बाजे इन में से ऐसे हैं जो दरस गाहों में all is well का दरस देते हैं साथ कुछ ऐसे भी है जो हर दो महीने बाद कलम चला कर या जंडा उठा कर अपनी सियासत दानी पे खुदा ही फिदा होते रहते हैं शेहरियों के हुकूप की बाते करते हैं बिजली, सड़क, पानी के इंतजामायत की शिकायत में मसरोफ रहते हैं बंजाहिर तो ये सब प्रदे जल्माद की मुखाल्फ़त करते हैं लेकिन बसे परदा परदा उड़ने के मुतमनी रहते हैं तूसरा हिस्सा, तीसरा हिस्सा इस तिलिस्म का है तिलिस्मे जाहर, यानि वह इस्सा जहां रियाया, बराया, आम लोग, किसान, मजदूर, अनुसूचित जाती, जन जाती, अल्पसंद ख्यक वगेरा लोग रहते हैं घलाजत में घर, नालियों में बसेरे, ना आराम शब को, ना राहत सवेरे सुभे से शाम तक, ये लोग मशक्कत करते हैं, और जुलमात के पहरेदार, इन्हें एक जगा से दूसरी जगा, खदेरते रहते हैं ताकि ये अपने घरों को, अपने जंगलों को, अपने पहाडों को, अपनी खदानों को, अपने देवताओं को बिलखता छोड़ कर, अपने आबाई बतन से हिजरत करें और कोसो दूर जाकर शाहराहे और पुल बनाए कि जिस पर जुलमात और बातिन के बाशिंदे सफर कर सके और कुछ जो कोई है उनकी सोना उगले हीरे मोती उगले जमीन को जुलमात के बाशिंदों ने तिजारत के बहाने हथिया रखा है आजरीन अफरा से आप और उसके साथी अपने बनाए हुए तिलिस्ब में जहाँ पर मकान है सेरगाहे है इमारते है उसके उपर हवा के तक्त पे सवार सेर करते फिरते हैं और मेकिन इंडिया के काम्याबी पर डॉक्यमेंटरी बनाए हुए तो जब अफरा सियाब के बनवाए उस तिलिस्म में आयारे बेनजीर वाला तद्बीर हुनर परवर खौजा अमर और चार उनके शागिर्ट दाखिल हुए तो शक्ल अपनी साहिरों की बनाकर चारों तरफ उस तिलिस्म में फिरना शुरू किया कहीं सहरे खौफनाक देखा तो कहीं दश्टे हैवतनाक सामने दिखा इस पात की चट्टाने चट्टानों के पहाड पहाडों से उठता धुआ साहिर सहर करते आग और पत्थर बरसाते आस्मान गरस के ये सब कैफियते देखते आयार अलहदा अलहदा चले जाते थे कि तभी एक मकाम पर अमर जो पहुँचा तो सहरे अजीब देखा देखता है कि जंगल सारा चान्दी का बना है कोसों घास के जगा मुकैश होगी है अब अमर हाजरीन गोंके लालची है उसने ख़ियाल किया कि अगर मुमकिन हो तो ये जंगल सारा उठा के अपनी जंबील में रखलू पर मुमकिन नहीं फिर सोचा कि क्यों ना हसिया निकालू और जहां तक मुमकिन हो ये घास कात लूँ अभी हाजरीन घास काटना शुरू ही किया था और थोड़ी ही घास काटी थी कि उसके कानों में एक दिल दहला देने वाली सदा आई अमर ने जो गरदन उठा के देखा तो जंगल के बाहर खुले मैदानों में हजारों कोही तराही तराही करते लुटे फिटे चलते है अमर ने जो ये माजरा देखा खुद की शकल बदल के कोही की बनाई कत पस्ता किया जिस मकाला किया नाक चपती की और जब वहां दाखिल एक अकेला बच्चा जो रोता फिरता था गोद में उसे उठा कर पुछकारने लगा फिर देखता क्या है कि जितने साहिर है वो तो हवा के तक पे सवार सेर करते फिरते हैं लेकिन चार कोही उनसे जुड़े हुए है और वहां मैदानों में जितने कोही मर्द है या तो बू कि बेटा अमर जितनी जल्दी हो यहां से निकल लो बस ये सोचके वहां से भागना शुरू किया पर अभी थोड़ी ही दूर गया था कि प्यास का घलबा हुआ उसने सोचा कि पानी पियू डोरी निकाल कर कुए में डाली पर कुए में पानी नदारत पानी की जगा देखता क्या है कि चार कोही हाथ पैर पीछे रसी से बंदे मुपे डाटा बंदा आस्मान की तरफ तक तकी लगाए नजर आते हैं अमर तूसरे कुए में गया वहां भी पानी तो नहीं मिला कोही ही नजर आए गरस के हाजिन वो जिस भी कुए पे जाता है प्यास बुझाने पानी तो वहां नहीं पाता है चार कोही हाथ पैरमदे आस्मान की तरफ देखते नजर आते हैं वो हैरान हुआ कि अब क्या करूं फिर ख्याल आया कि जंबील से पानी निकाल के पीऊं पर पानी जो पिया तो प्यास का गल्बा बढ़ गया अब हैरान हुआ कि ए अमर ये कौन से जगा है कि जहां जंबील की तासीर भी उलट गई हैरान था कि तभी दूर चटियल मैदान में एक अकेला बढ़ का पेड़ दिखा इसने ख्याल किया कि उसके नीचे जाकर कुछ देर सुस्ता लो चला पर अभी बैठ भी ने पाया था कि यका यक बढ़ की एक जड़ में ख यसे बैठा तो उसने देखा बढ़ की सारी जड़े जूलने लगी गारी गया तो पाया कि बढ़ की जड़ जड़ न थी बलकि एक उल्टा लटका को ही था अमर जो और करीब गया तो उसने पाया कि सच मुझ बड़ की हर शाख शाख न थी एक उल्टा लटका सिन रसीदा लुंड मुंड सूखा डंडा हड़ियों का धाचा बूढ़ा कोही था लेकिन कोई उससे आँख न मिलाता था बलकि आँख यू मिचकाता था जैसे आँख हो ही न ये देखा जो अमर ने तो हवा सरसराई और एक संसनाती हुई आवाज उसके पास पहुँची कि किस से कहें कि हम पे जो सदमा गुजर गया खाली हुआ अजीजों से घर दश्ट भर गया दुनिया से दो पहर में मेरा घर का घर गया बेटा जवान कतल हुआ भाई मर गया अमर की कानों में ये सदा जो गुजी उसने चाहा कि मैं तिलिस्म के अंदर जाऊँ लेकिन तिलिस्म के बार जो पहरेदार तैनात थे उन्हों ने उसका रास्ता रोका और उससे पूछा अबे कहा जाता है भाईया मैं तो अपने घर को जाता हूँ घर? कौन सा घर? कोईयों के घर नहीं होते कोईया तो लशकर में रहते हैं या शेहर में रहते हैं या कहल खाने में रहते हैं तो लशकर में रहता है और इतना भी नहीं पता भाईया हम तो पर्देस गय थे आज ही लोटे है देख रहे आप एहाल बड़ा अपतर है अरे यहां तो हमारे घर थे यहां तो हमारे गाउ थे गाउ पे गाउ थे चश्मों पे चश्मे थे नहरों पे नहरे थी कहां गए वो सब यहां तो हमारी हकूमत थी अब राभा आदम के जमाने की बात करता है वो हुकूमत भी कोई हकूमत थी वो लक्नियां बीनना, वो पत्ते बटोरना, वो जंगल के सारे भूप मिटाना अब वो जिंदगी भी कोई जिंदगी थी अब हम पर साहिरों की हुकूमत है हम तारीख के दाइरे में आ गए है हमारा विकास हो गया है विकास समझता है कि नहीं? कहां से आया है? या अगर विकास हुआ ही है तो यहां लोग आहां हुका काय कर रहे है बताओ यह बताओ मुझे कि यहां पर आप हाई हत्याल यह काय फिर रहे हो और लोग अमन चैन क्यों नहीं है यहाँ पर आप मुझे बताईए अबे बड़ावन चैन की बाप करता है लगता है इसने भी जेनियू मेड मिशन ले लिया साफ साफ बता अयार है कि ना या अरे भाईया मैं तक कोही हूँ अबे कोहीं तो हम है जभी तो देख एक दूसरे से जुड़े है उन्होंने हरकत की आवाज आई चुड़म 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 अमर हुझे जो माजरह देखा समझा कि मामला गर्माता है इस पिरात में था कि क्या यारी करूँ कि यहां से बाने का रास्ता निकलूँ उससे करने लेगा अरे भाईया अगर आप मुझे यहां से जाने देना तो आपको ऐसी चीज दूँगा कि आप ता जिन्दगी मुझे दुआए देंगे यह कहकर एक मौती मुर्गे के अंडे के नाप कर निकाला और उस पहरेदार को दिखाया वो देखते ही फरेष्टा हुआ बुला एह यह तो बड़ी कमाल चीज लाया है परदेश से जरा करीब से दिखाऊ इसे जरा अपने देहन के करीब लाईये और अपने मुझे भाब देक उस पहरेदार ने वो मौती अपने हाथ में लिया अपने देहन के करीब लाया और मुझे भाब जुदी के यकायक वो मौती फुलजडी की तरह से फटा उसमें से धुआ निकला और वो धुआ मुझे नाग के रास्ते से जाकर दिमाग में पेचीदा हुआ पहरेदार को चक तो एक्दम पलट गई है गाओं वीरान पड़े है जंगल बेयाबान है खेत हलियान सूने है ना आदमी ना दमजाद ना चरिन ना परिन अजीब औ घरीब आवाजें आती है जमीन मातमी रंग ओड़े है चटियल मैदान पेड सूखे फिरते थे परिंदे प्यासे भूखे जलते ऐसे वहाँ के कंकर जिंगारिया थी कदम कदम पर जो घास जमी पर वहाँ थी सूखी किसी प्यासे की जबा थी चलती थी घजब हवाए वहशत फिरता थबो मुपतला वहशत अमर पसीने में घर्था आगे बड़ा जा रहा था के तभी एक पहाण अचानक फटा और चूर चूर हो गया जितने दरख थे सब किसब धेर हो गए जमीन थर्राई अमर जमीन पर गिरा और वहाँ जितने चरिन परन थे कि तोता मैना फाता हिरन बिच्चू दीमग गिलेरी सब किसब पट पट करके यक बारगी जमीन पर जले बुझे ओलों की तरह गिर पड़े अमर ने इसमे आजम का विर्द किया एक जगा आफियत की जो पाई तो जफीले अईयारी बजाई जिसे सुनकर उसका शागिर्द परक फिरंगी आया पास कुस्ताद के और बोला उस्ताद सब खेरियत बेटा या तो बड़ा गर्बर मामला चल रही है तुम बताओ क्या खबर लाए हो उस्ताद कोहिस्तान की फिजा पलट गई है जादूगरों ने कोहिस्तान पे हमला कर दिया है और कोहियों का मुल्क छीन लिया है कुछ कोही जो है वो बागी हो गए है और यारों के साथ मिलके जादूगरों से जंग करते हैं पर जादूगर बड़े चालाख है खुद नहीं लड़ते हैं कोहियों को कोहियों से लड़वाते हैं चादू कर बड़े चलाग है, खुद नहीं लड़ते हैं, कोहियों को कोहियों से लवाते हैं, कोहियों को कोहियों से मरवाते हैं, और छोटे छोटे बच्चों को उस्ताद फौजी कमाने दे दी, ऐसा निजाम खल्क किया है, कि लफज अमन कोई जबान पे भी लाया, या आज अच्छा वो जो अमीर ने इन लोगों की मदद के लिए एक हकीम भेजा था उसका क्या हुआ उस हकीम ने उस्ताद बहुत खिद्मत की कोहियों को तालीम दी, अंधों बच्चों का इलाज किया, बूढों को शफा बक्षी उन्हें तालीम सिखाई, उन्हें हिकमत सिखाई, पर इन नामुराज जादूगरों ने उन्हें गिरफतार किया और न सिर्फ कोहियों का, बलके मुल्क का दुश्मन खरार देकर जेल खाने हम जादाए। खता उस बिचारी की ये ठहराई, के एक बीमार नाचार सजा याफ्ता अईयार से मिलने जेल खाने में जाता था, पर दरवाजे पर खड़ाओकर जादूगर जिन्दाबाद, जादूगर पहिंदाबाद के नारे नहीं लगाता था, चापलूस ही नहीं करता, बस जलके खा जादियों पे ऐए वतन के जहां, चली है रस्म के कोई नसर उठा के चले, जो कोई चाहने वाला तवाफ को निकले, नजर चुरा के चले, जिसम जाब बचा के चले बेका बर्क हम लोगों को बहुत बड़ी है यारी, सोचनी पड़ागी कोई, समद्धर हो? उस्ताद कलेश साहर बेदील जादू की अदालत में उस हकीम पर मुकदमा चलाया जाएगा, इन कमबक जादू गरों ने बहुत तगड़ा सहर इजात किया है, उस सहर को उस्ताद कानून कहते हैं, इस कानून का कोई तोड़ नहीं है, सिर्फ एक तोड़ है, वो है खुद क कानून, तो उस्ताद किसी कानून के तहत हकीम पर मुकदमा चलाया जाएगा, आप मेरे साथ चलियों देखिये क्या होता है, पर क्या हम लोग इस हुलिये में जा पाएंगे, अब उस्ताद मैं तो फिरंगी हूँ, मुझे तो पाड़न मिल जाएगा, और रही बात आपकी, तो आप ये खाकी वर्दी पहन लीजे फिर आपसे कोई नहीं बोला है, उनके खिलाफ बोलना देश्त्रो है, अच्छा, तुझ विटा ऐसा है कि ये बात तो तुमने बहुत साही कही है, लेकिन ऐसा है कि हम लोग अभी नहीं जाएंगे, सुबह जाएंगे, अभी तुम अ चलता हो, खुदाफिस कलवक्त पे आना, इस अरसे में रात तमाम हुई और साहरे मश्रक जोली जर्रारे शुआ के लिए चर्खे शोपदाबास पर आया, यानि सुबह हो गई, अभाजरीन निकल आया मश्रक से जो आपताब, हुआ फिर से रोशन जहान खराब, ये दोनों अपना अपना भेस बदल कर मिले और जाही रहे थे रास्ते में अधालत के, के अमर ने बर्क से का के बेटा, चश्म नम, जाने शोरीदा काफी नहीं, तोहमत इश्क, पोशीदा काफी नहीं, आज बाजार में पाप जॉला चलो, आज बाजार में पाप जॉला चलो दस्त अफशा चलो मस्तो रक्सा चलो खात बर सर चलो खूब अदामा चलो राह तकता है सब शहर जाना चलो रखते दिल बांध लो दिल फिगारो चलो फिर हमी कतल हो आए यारो चलो ये कहकर दोनों चलने लगे चार दिवारी में जो पहुँचे भी अदालत में खदम रखा ही था के अमर ने देखा कटगरे में हकीम खड़ा है और दूसरी तरफ सरकारी अमला है आगे कुछ काला लिबास पहने साहर बेखेंगे और पीछे भीड है अब साहब ये सोची रात आमर की शुरुआत कब होगी कैसे होगी कि वो कागे लिबास पहने साहरों में से एक आदमी खड़ा हुआ और बुलंद आवाज में अजीब और गरीब जबान में कहने लगा क्या दिनांग छे पास साथ अधवा उसके पूर स्टेशन रोड राएपूर या केंदरी जेल राएपूर या केंदरी जेल बिलास पूर या कटोरा तलाव राएपूर या होटल महेंड राएपूर या होटल गितांजिली बिलास पूर में अब्युक्त गर्णे नकसली एवम आतंकी गत्विदियों की फिद्धुनसक करवाईयों को अंजाम देने वाले नकसली साहित, समाचाथ पत्र पत्रिकाए, सीडी, कमप्यूटर, कैसेट, लैपटॉप, सीप्यू इत्यादी एवम लेखों एवम अन्य दुष्परार सामगरियों द्वारा भारत सरकार अथवा राज सरकार के विरुद्ध युद्ध किया क्या युद्ध करने का प्रेट किया क्या युद्ध करने का दुश्प्रेरण किया अथवा विधी द्वारा स्थापित भारत सरकार के खिलाब साधनों एवं संकेतों द्वारा ओ प्रीती या अवमार या घ्रिना प्रदीप्त करने का प्रयक्न किया या घ्रिना प्रदीप्त करके राजद्रो का आपरादिक शड्यंत्र कारित किया या विदी विरुद्ध संग्धन के खिलाब प्रयोजन किया या फिर प्रयोजन करने का प्रयत्न किया या उसका अबिदाय प्राप करने की कोशिश की या अबिदाय प्राप करने के लिए याचना दी या अबिदाय प्रदान किया या कुछ भी किया अमर ने ये जबान जो सुनी तो बर्क से पूछा बेटा बर्क ये कौन सी जबान है जो हजरत खिजर ने मुझे नहीं सिखाई मानूस मालूम पढ़ती है लेकिन बड़े बिदेसी अलफाज उस्ताद ये आधुनिक समवेधानिक राश्टवादी हिंदी है वो कौन सी हिंदी थी बेटा जिसमें हमारे जिद्धे अमजद नीर और गालिप शायरी किया करते थे उस्ताद तो घुसपैटिया हिंदी थी अब साहिरों ने ये नफीस पाक साफ हिंदी दी है अच्छा इस बात को अलग रखो जी ये बताओ कि ये भारत सरकार क्या बला है उस्ताद हिंदुस्तान को आजकल भारत सरकार कहते मतलब कि ओहिस्तान पर हिंदुस्तान का कबजा है नहीं उस्ताद को हिस्तान पर भारत सरकार का कबजा है अज़ा विदी विरुद्ध संगठन का सदस्य होते हुए उसके प्रयोजन के लिए किसी सम्मेलन अत्वा क्रिया कलाप में भाग लिया या उक्त संगठन के किसी सदस्य को शंशे प्रदान किया या संसे प्रदान करने की याचना करने का आपरादिक शड्यंत कारित किया अथवा विदी विरुद्ध संगठन के लिए प्रभंदन किया या प्रभंदन में सहयोग दिया या उप्त विदी विरुद्ध संगठन के किसी सदस्य या बैठक को बढ़ावा दिया या फिर विदी विरुद्ध संगठन से किसी तरह भी अपने आपको जोड़ा अमर ने जो ये सुना तो फिर बरक से पूछा बेटा बरक इसने क्या किया या पर मुझे कुछ मामला समझ नहीं आ रहा है ये लोग क्या बाते कर रहे हैं मतलब इसे कोई रोकता क्यो नहीं है अस्ताद जो इन्हें रोक सकते हैं ना इसे उन्हें ये जबानी समझ में नहीं आते हैं और ये सारे जितने आपको दिख रहे हैं ना बैठे हुए ये सारे बेज़बान है बस अंग्रेजी में थोड़ी बाग गिडमिट कर ले थे हैं हाँ वाश अदालत अभी जारी है सारे इंजामात सुनने के बाद कोई शक नहीं रह जाता कि ये शक्स एक मुझरिम है पर चूंके हम एक इंसाफ परस्थ निजाम है इसलिए अदालत की कारवाई पूरी होगी अब मैं नहायत खाबिल सर्टारी वकील साहब से कहूँगा कि अदालत की कारवाई शुरू की जाएगा हुजूर। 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 इस शक्स को देखें हैं आप जो कट घरे में खड़ा है ये जे एन्यू टाइप शक्स जो लोग जो सरकार से सस्थी तालीम पाकर सरकार कदिया सस्था हॉस्टल उसमें रहकर सरकार की बुराई करते हैं जूर देखिये मतलब कुर्ते के साथ जीन्स पहनते हैं बात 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 पर डाड़ी भडा लेते हैं सबसे पहले आप इनसे पूछिए के दाड़ी क्यों हाँ जी जवाब दी दिये दाड़ी क्यों रखी दाड़ी रखना जुर्म है क्या जुर्म नहीं है पर जुर्म का परिचायक तो हो सकते हैं एक्जैक्टली मिलोड एक्जैक्ली ये शक्स एक खास मानसिक्ता एक खास तक्के के तक्प होते हैं जो विधी द्वारा स्ताफित भारत सरकार के खिलाब अप्रीती अदमान घ्रिना प्रदीप करते हैं मुझूर्ण मैं ये पूछता हूं कि क्या कोई आम अशिक्षित संसकार युक्त ग्रामीर राश्ट्रवादी हिंदू बिना बात के दाड़ी रखता है नई रखता एक आम हिंदू तभी दाड़ी रखता है जब वो अपने देश से अपने समाज से अपनी सरकार से असंतुष्ट होता है पर हुजूर्ण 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 यहां सवाल ये उड़ता है के चपन इंच के सीने वाली सरकार से चपन इंच के सीने वाली सरकार से असंतुष्ट होने का क्या मतलब है आज जो असंतुष्ट है ना वो कल अराजक होगा परसो राज द्रोही होगा और तरसो देश द्रोही होगा तूर्ण आप अपने इर्द गिर्द देख लीजे कैसे लोगने दाड़ी बनाई हुई देखिए आप से कह रहा हूँ के दाड़ी ही निशान है दाड़ी ही पहचान है दाड़ी ही अभयोग है और दाड़ी ही सबूत है मिलाद मैं आपको बताता हूँ के मैंने दाड़ी क्यों रखी मैंने किताब पढ़ी थी जिसमें गोरा शक्स अपने मूँ पर कालिक पोट कर पूरे अमरीका का भ्रहमन करता है ताकि वो ये महसूस कर सके कि नसलवाद को छेलना क्या होता है उसी तरह सन बानवे में जब हमारे मुल्क में बाबरी मज़िद कांड हुआ तो जो हाल था जिस तरह से एक संप्रदाय आतंकित था तो उसे देखते हुए मैंने दाड़ी बढ़ाने का फैसला किया ताकि मैं ये महसूस कर सकूँ कि इस शक्त के दाइरे में जीना क्या होता है देखिये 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 हुजूर ये मन्शा शरारती नहीं है तो और क्या है कहां अमरीका का नसलवाद कहां हमारे मुल्क की मिली जुली तहजीद मतलब हिंदू मसलिम से किसाई आपस में है भाई भाई जूर ये जानते हुए एक हिंदू होकर ये मुसल्मान होने का ढूंड करना पुराने सख्मों को कुरेदना ये जूठी हमदर्दी नहीं है तो और क्या है अरे मैं कहता हूँ पाथन्ड है नेतिकता विरोधी है और तुष्टी करन का इससे बड़ा पुष्टी करन हो ही नहीं है सवाल ये उठता है कि अगर दाड़ी रखी थी तो मुडवाई क्यों है बताईए जी जवाब दीजिए आरे कोई जवाब नहीं है हुजूर ये खामोशी ये चुपी ये निरोतरता ये एक अकेली चीज इने मुझरिम साबित करने के लिए काफी है बेशक बेशक काफी तो है पर अदालक इसकी बेगुनाही में कोई गुंजाइश रखना नहीं चाहती कि ये बेगुनाह रहे इसलिए मैं आपसे ये पूछता हूँ कि अदालक की नजर में ये कौन है फूसरे को ख्याद आतंकी और साजशी है और कोई जूल किया इसक जूब फूसर कि नारे लगाता है फीश यूदिय भाशार देता अब कि गआव कि है कि अगर तुमारी भारत माता में मुझे अपनी माथ सामिल नहीं नजर आती को तुमारी बारत लीगा और क्या कहता है? कहता है कि मैं हकीम हूँ लेकिन एक बागी नायार से मिलने जेल में जाता था लेकिन जेल में मिलने के बहाने उसके बागी खतूत, उसके पेगाम बाहर जो बागी कोही थे उन तक पहुँचाता था ये नकसली डा किया ऐसा किस बिना पर कहा जा सकता है हुजूर देखिए पहली बात तो ये कि इन से इनके बिना कोई दूसरा शख्स उस बागी नायार सर्दार से मिलने जेल में गया ही नहीं और दूसरा ये कि जहां से गिरफ्तार हुए उसी शहर से जानी बद्रलोक नगरी से हमें एक ताजर के घर से तीन खुदूर बरामद हुए उस नायार सर्दार के इसी ने दिये होंगे कोई गवाः कोई सबूत हुदूर देखें मुत्वर ख़बर है जब ये गिरफ्तार हुआ ना तो एक राहगीर घुजर रहा था उसने उड़ती उड़ती ख़बर सुन ली और आप तो जानते हैं के हमारे शेहनशा को उड़ती उड़ती बातों के किते हुद जगा जगा जाल बिछाए हुए बेशक बेशक शेहनशा अफरास यापको तो बस उड़ती होई बातों पर ही बनुसा है विल्कुल हुजूर और बात उड़ती है तो दूर तलग ताइम्स ना उतक जाती है जाती तो है पर इस पर इनका क्या कहना है इनका इनका ये कहना है कि जब जेल में जाते थे न उस बागी नाई यार सरदार से मिलने हैं तो है रहे हैं कि वा दो सरकारश हमने वाले लोग पहरी दार निगरानी वाले Marion वो तो मौन ही किसे मुण्किन हैं कॉई चीज़ ए नि ली गई वैसे एक पेचौर है हमारे सरकारश हमने मुजरिम के हक में कैसे बिढन दे सकते हैं? आप रहिए अधर गजिए कि जो आदमी मुझरिम के रहक में बयान देगा उसे हॉस्टाइल क्लेर कर दिया है. अदालत ये एलान करती है कि जो शक्स भी मुल्जिम की तरफदारी करेगा क्या उसके हक में बयान देगा अदालत उसे होस्टाइल करार देगी और वैसे भी वकील साथ आपकी दलीलों में दम है क्योंकि जब उस बागी नायार सरदार से इनके अलावा कोई मिलने ही नहीं गया और वो ताजिर भी इनहीं के शहर से पकड़ा गया तो फिर वो खट इसी नक्सली डाकिये ने वहाँ पहुचा है होंगे और वैसे भी ये तिलिस्म है यहां खट पहुचाने के लिए सामने से मिलना ज़रूरी थोड़ी होता है पहराल वकील साब आप अगला सबूत पेश कर दीज़ाएं यह एक विदी विरुद संगठन का सदस्य है मतलब कि हो सकता है मतलब अगर नहीं भी है तो यह मान सकता तो वही रखता है अगर मान सकता नहीं रखता तो कमस कम इसे उससे हमदर्दी तो है और वजूर उसकी बज़ा यह कि आज तक इसने कभी भी खुले दिल से उनकी मजब्मत नहीं की है अब देखिए जो आदमी हमेशा ऊपर ऊपर से भरसना करता है न उस दिल में हमेशा हम दर्दी लिये होता है तो यह साबित हुआ कि यह बेशक उनके साथ है और बाकी बात रही इनकी सदसिता की आईडी कार्ट बगर की हमें एक वीडियो डॉक्टर कर रहे हैं कल तक पहुँच जाए इनका क्या पक्छा है इस पर हुदूर यह लो बुड़े दूर की कोड़ी लाए है कहते हैं कि अदालत आलिया में हाली में कहा है कि विधी विरुद्व संगठन का महस सदस्य होना कोई जुर्म नहीं है जाद हमें कानून न सिखाई है अदालत आलिया यहां बैठी है उसे क्या मालूं ग्राउन रियालिटीज और वैसे भी तेड़े कानून के तीसरे हिस्से की पाचवी आयत के मताबिक किसी विधी विरुद्व संगठन का सदस्य होना कानून शुर्म है पर वकील साब अप अहतियातन अहतियातन कुछ ठोस सबूत पेश कर दीजाए हुदूर हमें इनके घर से एक खत मिला उस बागी नाईयार सरदार का इने शुक्रिया अदा करता हुआ इनके घर के एक आले में मूँ छिपाए ता हमने कागस पे उतार लिया इन्हों ने क्या कहा है हुदूर ये कहते हैं कि जब माल खाने में सारे दस्तावेश जमा किये गए थे इनके दस्थकत लिये गए थे अगर ये खत भी होता उस पर इनका दस्थकत होता लेकिन हुजूर उसमें मेरा ये कहना है के हम तो एक तिलिस्म में हैंना यहां तो को ही से को ही जुड़ा हुआ है कागस से कागस जुड़ गया होगा इसमें कुछ सी बड़ी बात है स्वाधाविक है आग बिन धुआ तो होता नहीं है और जहां धुआ है वहाँ आग है जहाँ आग है तो वो निजाम के खिलाफ है और जहाँ निजाम के खिलाफ कुछ है तो नियत में इनकी खोट है पर फिर भी वकील साहब आजकर मीडिया वाले हैं ना जो कम लख होत परेशान करते हैं बड़े इल्जाम लगाते हैं तो इनकी तसली के लिए कुछ स्थबूत और पेश कर देशा हैं जूर इनके घर से हमें दो चीजें बरामद हुई हैं एक तो हैं एक रिसाला आवामी मोर्चे का समझे ना हुदूर आवामी मोर्चा पीपल्स फरंट नाम से कितना तक्रीबी मालूम होता है उसका एक रिसाला उसका हमें एक शुमारा मिल गया और दूसरी चीज जो मिली है वो है सिल्वा जुरूम कानून के खिलाफ एक पैम्पलेट पैम्पलेट और आप तो जानते हैं के पिछले दो सौ सालों की इनसानी तारीख में ये पैम्पलेट नाम की चीज जहां भी कई पाई गई है वोल्टेयर से लेके सीपी आई हमल तक फितनव फसाद की बाइस रही है हुज़ूर और जब ये बच्चु फसे तब इन्हों ने क्या तहाँ कहते हैं कि ये जो दोनों चीज़े हैं ये आम तोर पर दस्ते आवें आम तोर से मिल जाती है लेकिन हुज़ूर मेरा उसमें ये कहना है कि कोई आम चीज जब एक मुल्जिन के घर से मिलती है ना तो वो खास हो जाती है जूर देखिए क्योंकि ये मश्कूक चीज इनके घर से मिली है इसकी ये मुल्जिन है और चुमकि ये मुल्जिन है इसलिए इनके घर से बरामद होने वाली हर चीज मश्कूर है जूर ये ना दौरी मंतक है दौरी मंतक आजकल पुलीशियों को बड़ी पसंद है देखिये पर मेरा सवाल है कि इनी के घर से क्यों जाहिर से बात है कीता भत गणों के ही तो घर से मिलेगी नियत इनकी जाहिर होई अब कुछ इनके रवये के बारे में बताया जाए निय्कूची होई छूड़र इनके ग्रवये के बार में आफी प्लचें तो इन की सेना जोरी Chemis दिखाते हैं मतल मैं आपको क्या हूं के हमारे सरकारी अमले के जो लोगे है लोग है वह अलाखिर वगैरा वो जाते और आवां और सरकार सरकार और आवां के बीछ में प्रीति प्रदीत करने जाते हैं ओसे इन के लोग बीच में आके अप्री प्राइस अगर आप्नी इन हर्कतों से तंग आगा एक दिन हमारे आला अपसर नज्थी इन से की लोग अगर आप अपनी इन घर तो यहांगे न तो भी ऑप जानते हैं हुजूर इन्होंने क्या कहा आखे निकॉल कर कहा लाजम है के हम भी देखें के हम दुनिया को देखें और यह हमें देखेंगे अच्छा अपने आपको शहनशा अफरासी आप समझते हैं ना कि बनिगाहे कहर हमें घूरेंगे और हम भस्म हो जाएंगे नीचे की जो निगाह पर वकील साहब आप जो है ना दिल्ली और मुंबई में कुछ उच्च वर्क के लोग रहते हैं उनके लिए दो चार समूत एक अ की बेगम ने एक खत लिखा था आईएसाई के हॉल टल ड्रेंडस के नाथ इसाई में इसाई होसला है मिशनरियों का जहां इसाए है यह फो वाला इसाई नहीं है यह वो समाजी अधारा है समाजी एगदार के का उट कुश्च न मैं यह पूछता हूँ कि जब हमारे उल्मा हमें ये बात अच्छी तरह समझा गए हैं कि अगर किसी चीज को शराब की मुशाबिहत भी दे के पिया जाए तब भी हो राम है तो मैं ये पूछता हूँ कि मिलते चुलते नाम वाले इदारे को खत लिखने की जरूरे क्या है इस बात में कोई शक नहीं कि ये शक्स मुझरिम है पर इंसाफ का तकाजा है कि मुल्जिम को अपनी दिफा में बोलने का एक मौका दिया जाए तो मैं इस से पूछता हूँ कि क्या तुम्हे कुछ कहना है अपनी दिफा में मुझे अपनी दिफा में कुछ नहीं कहना है पर मैं एक बयान दोहराना चाहता हूँ जो आज से 96 बरस पहले ऐसी ही एक अदालत में ऐसे ही इल्जाम के जवाब में दिया गया था अदालत को किसी और के बयान में कोई दिल्चस्पी नहीं है किसका वयान है हुजूर वो हम सब के बापू थे हम सब के बापू मतलब बापू जिनके बार में परसाई जी ये कह गए है के बापू एक दिन लोग तुम्हें इसलिए जानेंगे के नाथु राम गोट से ने तुम्हें गोली मारी थे तो सीधे सीधे कांधी कहिए ना ये हम सब के बापू कहके अदालत को गुम्राँ क्यों कर दो जिस कानून के तहट मुझ पर ये इल्जाम लगे हैं वो ताजिरात हिंद की सियासी पाबंदियों और जब्र के कानूनों का सर्ताज है और शेहरियों की आजादी को कुचलने के लिए वजूद में आया है किसी सरकार के लिए खेर खाही या खेर अंदेशी कानून के जरिये जबरदस्ती नहीं पैदा की जा सकती अगर कोई किसी फर्द से या किसी निजाम से बदजन है तो उसे बदजनी के इजहार का फक है तब तक जब तक के वो तशद्द को शेह नहीं देता पर इस कानून के तहट बदजनी का इजहार तक जुर्म है मैंने इस कानून का मुटाला किया है इसके तहट हिंदुस्तान की चंद अजीम तरीन हस्तियों को सजा मिली है आज उस फहरिस्त में मेरा नाम जुड़ गया मुझे इस बात पर फक है मुझे लगता है कि ये कानून बुनियादी तोर पर हिंदुस्तान और हिंदुस्तानियों को नुकसान पहुचा रहा है इसलिए इसके खिलाब बदजनी का इजहार करना कार-खैर है बलकि ऐसी सरकार के लिए खैर-खाही रखना अपने आप में कार-गुणा और कार-गुणाफ दूब मरो इस इंसाफ पर आसू बहाओ इस खानून पर जो कमजोरों के लिए तलवार की धार है और जबरदस्त के लिए बागो बहार है जो अपने लिए नगमे साज है और हमारे लिए मोत की आवाज है तुम्हारे लिए ही पैदा हुए है दुनिया के नजारे चमकते हैं तुम्हारी ही रोशनी से चांद और तारे तुम्हारा गम है गम औरों का गम खौबों कहानी है तुम्हारा खून खून है हमारा खून पानी है फजूरी ने कहिए सौरा मोदी के फिल्मी डायलोग मारना बन करें ये ये सब करके अदालत का बक्त जाया कर रहे हैं अदालत जजबातियत की रौ में आकर फैसला नहीं देती बेशक और रहे हाँ कानून अंधा होता है और इन अयाम में तो कानून को जादा ही अंधा यकीना अदालत जज़बाद की रो में आके फैसला नहीं सुनाती इनका गुनाँ सावित हुआ हमारे यहां अमल से अफजल निजाम है ओात से अफजल निजाम है और निजाम से अफजल नियत है और नियत में इनकी खोट है अदालत इनकी अर्जी और इनकी हस्ती दोनों को खारिच करती है और पेशकासाफ ज़रा यहां आई है यह जो बापू है ना इनके फाइल भी निकलवाई है इनका भी मामला मश्कूग लगता है अमर ने जो ये बात सुनी बर्क को इशारा किया बेटा बर्क यहां से चलो हमारे ठेरने की जा नहीं क्योंकि हमारी भी नियत में खोट है बेटा मैं तो तिलिस में होश रुबा गया तिलिस में जम्शेदी गया तिलिस में नूर अफशा गया पर ऐसा तिलिस में कहीं नहीं देगा बेटा अब इस अकेले हकीम को तो मैं कुछ आयारी करके छुडा लूँगा लिकिन लगता है कि इनके कायद खानों में हजारों लाखों लोग बंद हैं जिनकी तो समात तक नहीं होती मुझे तो उन बागियों का डर है तो बेटा नहीं होती